चलिए फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाते हैं मटर पुलाव और बीफ की गोश्त, तरी वाली गोश्त हम लोग बनाएँगे। चलिए हम लोग शुरू करते हैं।
चलिए आज हम लोग बनाते हैं मटर पुलाव और बीफ की गोश्त, जो कि रेड गोश्त बोलते हैं। देखिए मेरे पास एक के जी गोश्त है, ये आधा के जी प्याज है, दो तेज़पात की पत्ती। यहाँ मैंने कुकर ले रखा है, चलिए मैं आपको दिखाती हूँ अच्छे से। फ्रेंड्स, इसमें हम डालेंगे कुछ खड़े मसाला। देखिए लौंग, दालचीनी, छोटी इलायची, जावित्री का फूल है और मैं डालूँगी इसके अंदर क्रश किया हुआ। देखिए मैंने छोटा सा ले रखा है इसके अंदर। देखिए फ्रेंड्स, मैंने थोड़ा सा जायफल लिया है, इसके अंदर डालूँगी। अब इसके अंदर डालेंगे एक टेबल स्पून गरम मसाला। इसी टेबल स्पून से मैंने ले रखा है अदरक लहसुन, इसको हम लोग इसके अंदर डाल देंगे अच्छे से। इसको पानी भी डाल देंगे इसमें लगा करके। अब मैं डालूँगी अपना गोश्त। देखिए मैंने अब डालना है प्याज और तेज़पात की पत्ती। बिल्कुल झटपट बनने वाली ये रेसिपी है। अब इसके अंदर हम लोग डालेंगे हल्दी। बिल्कुल आपको तुरंत तुरंत दिखाऊँगी, कोई इसमें काटूँगी नहीं। देखिए मैं इसके अंदर मैं डाल दूँगी हल्दी। थोड़ी सी इसके अंदर डालेंगे हम लोग धनिया पाउडर, एक टेबल स्पून के करीब। देखिए मैंने धनिया पाउडर इसके अंदर डाल दिया। अब हम लोग डालेंगे रेड चिली। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रेड चिली डालें, जितना आपके घर में तीखा खाया जाता हो। देखिए मैं इसके अंदर डाल दी ना रेड चिली। अब इसमें हम लोग डालेंगे ऑयल, टू टेबल स्पून, बड़ा टेबल स्पून से हम लोग डालेंगे। आप जैसा तेल खा रहे हो वैसे ही डालना, कोई भी इसमें तेल जा सकता है, ज़रूरी नहीं है कि इसके अंदर घी ही जाएगा। चलिए मैंने इसके अंदर तेल भी डाल दिया। अब मैं आपको डाल डाल के दिखाऊंगी लहसुन अदरक के उसमें पानी बॉल में। देखिए मैंने इसी बॉल में पानी भी ले रखी हूँ, इसी को बस डाल दूँगी। ये हो गया मेरा गोश्त रेडी। अब इसके अंदर हम लोग को गोश्त डालना है। पहले मसाला को मिक्स कर लेंगे अच्छे से। देखिए मैं मसाला चला लूँगी इसके अंदर। अब इसके अंदर डालूँगी हम लोग अपना नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। देखिए मेरा एक के जी का है, मैं एक टेबल स्पून डालूँगी। फिर अगर कम ज़्यादा होगा तो उस टाइम हम लोग जब भूनेंगे ना तब तो डाल देंगे। चलिए मैं अपना गोश्त डाल दूँगी थोड़ा थोड़ा करके। देखिए फ्रेंड्स, ना इसे विनेगर से धोने की ज़रूरत है ना किसी चीज़ से। चलिए आप सिर्फ नॉर्मल पानी में आधा घंटा रख दीजिए, उसके बाद इसको अच्छे से धुल लीजिए। देखिए चलिए इसको मैंने चला ली हूँ। अब चढ़ाऊँगी इसे गैस के ऊपर। बिल्कुल कच्चा ऑयल, कच्चा हर एक चीज़ है इसके अंदर। और चलिए अब हम लोग गैस के ऊपर चढ़ाते हैं इसको। गैस जला ली हूँ। अब इसके ऊपर रखूँगी अपना कुकर। देखिए फ्रेंड्स, मैं कुकर रखा उसमें गैस के ऊपर रख दी हूँ। अब हम लोग इतने ही पानी में हमें गोश्त बनाना है, क्योंकि गोश्त के अंदर भी पानी है। अब हमें इसमें पानी नहीं डालना है बिल्कुल। देखिए मैं सिर्फ इसको धो लूँगी कलछुल को अपना, बस हो गया। अब हम लोग गैस की कुकर की लीड लगा देंगे अच्छे से।
मैं आपको सब लाइव दिखाई हूँ। चलिए अब इसमें सीटी लगा देंगे। अब दो से तीन सीटियाँ आ जाएगा जब तब हम लोग गैस की फ्लेम को कम कर देंगे। फ्रेंड्स, मैं बिल्कुल छोटी वाली चावल ले रखी हूँ। अब मैं बनाऊँगी अपना मटर पुलाव। देखिए फ्रेंड्स, मैंने चावल को आधा घंटा पानी में भिगो के रखा था। अब इसको हम लोग आगे बनाएँगे पुलाव। चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाऊँ। मैं देखिए यहाँ पे मैं कुकर को लगा रखी हूँ गैस के ऊपर। अब मैं इसमें डालूँगी रिफाइंड ऑयल। मैं रिफाइंड में बनाऊँगी। देखिए मैं अपने बिल्कुल ये पुलाव बनाना नहीं है, मुझे मटर पुलाव बनाना है, इसलिए ऑयल कम ही डालेंगे इसके अंदर। यहाँ ऑयल गर्म हो जाएगा। फ्रेंड्स, आपको सीटी की आवाज़ आ रही होगी, कुकर की सीटी बज रही है मेरी। अब मैं गैस की फ्लेम को कम कर दूँगी, गोश्त वाला जो है ना। अब इसके अंदर हम लोग डालेंगे, देखिए मैंने एक पोटी प्याज काट के रखी हूँ। इसके अंदर बिरयानी करने के लिए इसको डाल दूँगी क्रश करके थोड़ा सा। होने लगा है, थोड़ी देर और हम लोग इसको रखेंगे इसी पे। ये फ्रेंड्स, मेरा प्याज हो चुका है। अब हम अपना ब्राउन किया हुआ प्याज निकाल देंगे बाहर गैस से। देखिए मेरा पुलाव का, मैंने इसमें लौंग, दालचीनी, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, सैर जीरा ले रखा है, दो तेजपात की पत्ती है। इसको अब हम लोग जो है देखिए अच्छे से थोड़ा सा मसाला मेरा चटक जाएगा तो फ़ौरन इसके अंदर हम लोग अपना जो चावल है ना वो चावल डाल देंगे। मैंने चावल इसके अंदर डालूँगी अब। देखिए मैं थोड़ा थोड़ा करके चावल डालूँगी, ऐसे हाथ नहीं जलता है। फ्रेंड्स देखिए इसके अंदर मैंने टोटल चावल डाल दिया है। यहाँ पे मैंने मटर और गाजर ले रखी हूँ, इसके अंदर डाल दूँगी। आप इसको वेज पुलाव भी बोल सकते हो, ये किसी सब्जी के साथ भी बन सकता है, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में भी। देखिए इसको अच्छे से हम लोग भून लेंगे दो मिनट तक। इसके बाद हम लोग इसमें डालेंगे नमक। मेरा जो देखिए इसके अच्छे, इसके जो चावल है ना, मेरे पास 700 ग्राम चावल था। अब जो है मैं देखिए इसके अंदर इतना ही नमक डालूँगी, जो कि मेरा गोश्त में भी नमक है। देखिए कितना अच्छा सा देखने में भी लग रहा है, टेम्पटिंग पूरा। देखिए कलर भी अच्छा आ रहा है इसका, वाइट, ग्रीन और ऑरेंज। देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में भी। ये आप किसी भी सब्जी के साथ बना के खा सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। आप ज़रूर इसको ट्राई करें घर पे। देखिए फ्रेंड्स, इसी गिलास से एक गिलास मैं पानी लूँगी। देखिए एक गिलास मैं इसके अंदर डाल, देखिए फ्रेंड्स, और मैं इसके अंदर डालूँगी दो गिलास पानी जाएगा मेरा चावल में, जो कि एक ये ढाई सौ ग्राम का पानी का गिलास है। हाँ देखिए मेरे पास चावल, देखिए थोड़ी सी मेरी कम लग रही है चावल में पानी, और डाल दूँगी इसके अंदर। चलिए फिर, चलिए देखिए मेरा पुलाव अब बन के ये रेडी हो जाएँगे। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में, मेरे बच्चों को बहुत पसंद है पुलाव। चलिए ये वाइट वाले कुकर में जो मैंने गोश्त चढ़ाया था, अब इसको मैं हटा देती हूँ क्योंकि मेरा गोश्त हो चुका है। अब अब खोल करके एक बार हम लोग चेक करेंगे इसको अच्छे से।
फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब प्लीज़ कर दिया करें, इसमें कोई कंजूसी नहीं करें, क्योंकि बहुत ही अच्छा लगता है आप लोग मुझे मोटिवेट करते हो। कुकर को खोल दी हूँ, गैस खुद से रिलीज़ हो चुका है। देखिए मेरे पास मैंने आपको दिखाया था ना, लगभग एक कटोरी मैंने इसमें पानी डाला है। देखिए कितना इसके अंदर ढेर सारा पानी हो गया है। अब हम लोग गैस की फ्लेम को तेज करके इसका जला देंगे पानी। पुलाव बन गया है। गैस की फ्लेम को हम लोग बंद कर देते हैं क्योंकि मेरी सीटी एक आ गई है। ये फ्रेंड्स मेरा गोश्त अच्छे से भून चुका है। चलिए फ्रेंड्स, आप अपना ग्रेवी लगाने के हिसाब से आपको भुना खाना हो तो ऐसे ही रख दो, वरना अगर ग्रेवी खाना है तो आप ग्रेवी के साथ इसको खाओ। देखिए हम लोग वेट करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, मैं इसको बंद कर दूंगी। देखिए फ्रेंड्स, हम लोग अच्छे से अब हम लोग मिला लेंगे अपने पुलाव को। इसके अंदर डालेंगे जो हमने बिरयानी करके रखा था ना प्याज, वो डाल देंगे इसके अंदर। डाल देंगे अपना जो मैंने प्याज ब्राउन करके रखा था वो। देखिए फ्रेंड्स, मेरा पुलाव गोश्त रेडी हो गया है। देखिए मैंने यहाँ की गोश्त भी बॉल में सर्व कर लिया है, यहाँ मैंने पुलाव भी सर्व कर लिया है। मैं थोड़ी सी यहाँ पे प्याज और खीरे की सलाद बनाई हूँ, बहुत ही टेस्टी लगता है। ज़रूर आप ट्राई करें, इसको बनाएं और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ खाएं।